नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Express Rajasthan. मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। राजस्थान विधानसभा चुनाव की 200 सीटों में से 199 सीटों पर शनिवार को मतदान हुआ। इसी के साथ एक हज़ार आठ सौ बासठ उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम मशीन में कैद हो चुकी है, जिसका फैसला 3 दिसंबर को होगा। पिछली बार के विधानसभा चुनाव की तरह इस बार भी वोटिंग को लेकर मतदाताओं में उत्साह दिखा। राजस्थान की 199 सीटों पर कुल चौहत्तर दशमलव एक तीन फीसदी मतदान हुआ, जबकि 2018 के चुनाव में चौहत्तर दशमलव शून्य छह फीसदी वोटिंग हुई थी। ऐसे में आइए समझते हैं कि इस बार सत्ता बदलेगी क्या पुरानी सत्ता ही रहेगी, यानी कि क्या जो सत्ता परिवर्तन की जो प्रक्रिया चलती आ रही है क्या उसमें कोई बदलाव होगा, सत्ता बदलेगी या फिर पुरानी सत्ता रहेगी। तो राजस्थान में 3 दशक से सत्ता परिवर्तन का ट्रेंड रहा है, यानी हर 5 साल पर सरकार बदल जाती है। विधानसभा चुनाव वोटिंग को देखें तो पिछले चुनाव से इस बार वोटिंग लगभग सामान्य है। पिछले साल चुनाव के वोटिंग पैटर्न का विश्लेषण करने पर पता चलता है कि जब जब वोटिंग कम हुई है तो BJP को सत्ता गंवानी पड़ी है और कांग्रेस के लिए मुफीद रही है। उसके साथ ही आपको ये भी बता दें, उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर 2018 तक ऐसा ही देखने को मिल रहा है। लेकिन इस बार वोटिंग परसेंटेज पर गौर करें तो ट्रेंड में कुछ बदलाव भी देखा जा सकता है। प्रदेश में वोट फीसदी अगर 3 से 8 फीसदी ज्यादा रहा तो BJP को फायदा मिलता है, जबकि अगर डेढ़ फीसदी कम हुई तो कांग्रेस को लाभ मिलेगा। यह भी गौर करने वाली बात है कि कई बार रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग BJP के लिए मुफीद साबित होती है। मसलन कांग्रेस के जीत का दायरा अगर देखा जाए तो BJP की बराबरी करना उनके लिए काफी मुश्किल है। मसलन BJP की जीत का दायरा बहुत बड़ा होता है। इस केस में कांग्रेस खाली हाथ रह जाती है। उन्नीस सौ अंठानवे में तिरसठ दशमलव तीन नौ फीसदी वोटिंग हुई थी, जिसमें एक सौ तिरपन सीटें कांग्रेस और 33 सीटें BJP ने जीती थी। इस तरह से कांग्रेस के हाथ सत्ता लगी थी। वहीं 2003 के चुनाव में सड़सठ दशमलव तीन नौ फीसदी मतदान रहा, जो पिछले चुनाव के मुकाबले 4 फीसदी ज्यादा था। इस चुनाव में BJP 120 सीटें तो कांग्रेस ने 56 सीटें मिली थी। 4 फीसदी वोट ज्यादा पकड़ने का लाभ BJP को मिला था। 5 साल के बाद 2008 में राजस्थान विधानसभा के चुनाव हुए, जिसमें छियासठ दशमलव दो पाँच फीसदी मतदान रहा, जो 2003 के चुनाव के मुकाबले 1 फीसदी कम वोटिंग हुई। वहीं BJP को अठहत्तर सीटों पर सिमट गई और कांग्रेस छियासी सीटें उन्हें मिली थी। इस तरह एक फीसदी कम वोटिंग होने का फायदा कांग्रेस को मिला था। इसके बाद 2013 में विधानसभा के चुनाव हुए तो पचहत्तर दशमलव शून्य चार फीसदी वोटिंग हुई, जो 2008 के मुकाबले 9 फीसदी ज्यादा वोटिंग थी। इस दौरान आपको बताएं कि चुनाव में BJP को एक सीटें मिली तो कांग्रेस को 21 सीट पर ही कांग्रेस सिमट कर रह गई। BJP 2013 में प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आई थी, लेकिन पांच साल बाद सत्ता खिसक गई। 2018 में विधानसभा के चुनाव हुए, जिसमें कि चौहत्तर दशमलव शून्य छह फीसदी मतदान रहा था, जो 2013 के मुकाबले एक फीसदी कम था। इस चुनाव में कांग्रेस को 100 सीट तो BJP को तिहत्तर सीट मिली थी। वहीं एक फीसदी कम मतदान होने का फायदा कांग्रेस को मिला था और BJP को सत्ता गंवानी पड़ी थी। हालांकि एक ट्रेंड यह भी है कि पिछले 20 सालों में BJP जब भी सत्ता में आई है तो प्रचंड बहुमत के साथ, जबकि कांग्रेस बहुमत से कम रही है। 2018 की तुलना में 2023 के चुनाव में वोटिंग लगभग सामान्य है। ऐसे में देखना है कि इस बार नतीजे क्या कहते हैं। इस बार कांग्रेस या BJP के बीच भले ही सीधा मुकाबला हो, लेकिन बसपा, आरएलपी और आम आदमी पार्टी सहित तमाम सियासी दल चुनावी मैदान में उतरने से कई सीटों पर त्रिकोणीय लड़ाई दिख रही है। दो दर्जन से ज्यादा सीटें ऐसी मानी जा रही है जहां बागियों के बाजी मारने की संभावना है, जिसका नुकसान दोनों ही दल यानी कि BJP और कांग्रेस को उठाना पड़ सकता है। ऐसे में माना जा रहा है कि दोनों ही दल चुनावी नतीजे से पहले ही गोलबंदी शुरू कर सकती हैं। और भी ऐसी खबरों के लिए आप Bharat Express Rajasthan के साथ बने रहिए। नमस्कार।